आज मैं आपको करवान वाला हूं चैप्टर नंबर वन रियल लंबर का एक्सराइज 1.2 का क्वेस्टन नंबर 3 नो फ्रेंड्स क्वेस्टन इस फाइंड LCM and HCF of the following integers by applying the prime factorization method तो फ्रेंड्स इसमें prime factorization method दिया है तो आप कोई भी method कर सकते हैं जैसे आप छोटे standard में करते थे ऐसे वाली method जैसे की 12 नंबर है तो इसके factors यह वाली method भी आप एप्लाय कर सकते हैं और मैंने जैसे अभी आपको सिखाया जैसे 10 standard में मतलब अभी आप जैसे बड़े standard में आ गए हो तो आपको वैसी neatness perfectness और presentation रखनी होगी तो आप यह वाली method जो मैंने सिखाई 12 की जैसे कोई भी नंबर हो तो यह वाली आप अपकर करोगे तो आपकी ज्यादा attraction होगा आपके neatness work पर और आपको अच्छे से marks मिल सकते हैं friends मैं आपको वह सजेस्ट करूंगा कि आप यह method करें फिर भी अगर आपको जो easy लगती है आप वह कर सकते हैं इसमें भी हमें HCF and NCM दो में find out करने है prime factorization method से तो मैं आपको एक एक sum करवाता हूं तो चलिए friends start करते हैं हमको इसमें क्या करना हैं एक एक number का LCM और HCF find नहीं करना है हमें तीनों number का LCM और HCF एक साथ find करना हैं तो चलिए friends सबसे पहले factors निकलते हैं फिर LCM और HCF भी find कर लेंगे तो सबसे पहले 12 number दिया है तो 12 के factors निकलते हैं जो 12 का 2 से करते हैं तो सबसे छोटा number 2 ही है तो हम इससे start कर देते हैं तो 2, 6, 12 फिर 6 के भी जो factor होते हैं वो होते हैं 2, 3, 6 और 3, 1, 3 friends जो number यहां पे है हमें ऐसा number लिना होगा जिसको multiply करने पर answer हो आता हो जैसे यहां पे 12 है तो हमने ऐसा number लिया 2 जैसे 2 number लिया तो 2 को 6 से multiply किया तो answer 12 आगे वैसे 6 का देखते हैं हमने ऐसा number लिया जिसको multiply करने पर answer 6 आएगा ऐसा ही 3 है तो ऐसा ही number हमने लिए जिसको multiply करने पर answer 3 आता हो तो friends हमने 12 के easily ऐसे factor find कर लिए अब 15 के करते हैं 15 के करते हैं तो friends 15 तो एक 3 के table में आता है और एक 5 के table में आता है तो पहले मैं 3 से लूँगा तो 3 5 जा 15 और 5 जा 5 तो friends 15 के भी हमने find कर लिए इसके खाले 2 factor है इसके तीन factor है अब 21 के find करते हैं 21 तो या तो 3 के table में आता है या 7 के table में आता है और खुद के table में आता है तो friends पहले हम 3 से करते हैं 3 7 जा 21 फिर 7 1 जा 7 Friends यहाँ पे देखा हमने कितने easily हम इसके factors find out कर लिए अब इसमें से हम LCM और HCA find out करते हैं और चलिए friends सबसे पहले हम यहाँ पे factors में से HCA find कर लिए तो पहले 12 के 15 के और फिर 21 के is equal to is equal to is equal to 2 into 2 into 3 और फिर 3 into 5 अगर friends यहाँ पे आप 1 लिखना चाहें तो 1 भी लिख सकते हैं कि यहाँ पे हम जब इसको last में से करें तो 1,1,1 यहाँ भी हम इसको ऐसे करें 1,1,1 यहाँ भी हम इसको करें तो 1,1,1 अगर आप चाहें तो आपको 1 भी लिख सकते हैं friends आप next होगा 21 तो इसके 3 into 7 into 1 friends इसमें से आप सब देख सकते हैं कि 3 ऐसा factor है जो तीनों में से common आ रहे है 3 यहाँ पे भी है और 3 यहाँ पे भी है 3 के अलावा 1 ही है जो यहाँ पे तीनों में common है यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है पर 3 वनज़ा तो 3 होता है तो आप लिखे या ना लिखे कि उससे कोई फरक नहीं पड़ता है इसमें हमारा LCM हो जाएगा 3 तो सॉरी HCF हो जाएगा यहां पर हमारा 3 HCF यानि highest common factor तो friends यहां पर हमारा highest common factor हो गया 3 अब friends हमें क्या करना यह है कि जो भी 3 के अलावा 3 यहां पर तीनों तीनों में आ गया था common तो friends अब 3 हमें एक ही बार लेना है और बाकी सारे number से हमें multiply करना है समझ में आया friends 3 यहां से हमने common ले लिया 3 common ले तो एक बाहर 3 आ गया जैसे कि 3 सब में से common यहां पर बाहर आ गया अब 3 को बाकी सारे rest number से उनके साथ multiply करना है तो चलिए friends वो भी हम यहां पर करके देख लेते हैं तो friends अब इसको हम multiply करके देख लेते हैं friends सबसे पहले हैं हम इन सबको multiply कर देते हैं फिर last में इसको 3 से multiply कर देंगे तो 2 into 2 4 होता है 4 5 सा होता है 20 और 27 सा होता है 140 और 140 को जब हम 3 से multiply करते हैं तो answer आ जाता है 420 तो friends 420 ही इसका answer होगा तो friends यहां पर last में हम लिख देंगे LCM is equal to देखे friends 2 दो बार है तो 2 square 2 दो बार था इसलिए 2 square into 5 into 7 तो friends इसका हम यहां पर जब answer आएंगे तो answer होगा और last में हमारे 3 भी तो है friends एक बार तो 3 यहां पर आ जाएगा 3 last में जो हमने common लिया था वो भी आ जाएगा तो friends इन सबको जब हम करते हैं तो answer आता है 420 तो friends आपने देखा कितना easily मैंने कर दिया यह तो मैंने आपको explanation किया इसलिए फुड़ा time लग गया लेकिन अब next question मैं quickly आपको करके बताऊंगा कै कैसे कर सकते हैं तो चलिए friends देखते हैं हमारा second question so friends अब हमारा question number 3 है जिसमें second number का question है हमारा 17,23 and 29 तो friends यह बहुत ही easy sum है इसमें बिल्कुल भी गब्राने की जरूत नहीं है friends इसमें देखें सारे number जो हैं इस सारे के सारे prime number है prime numbers यानि वह number जो एक तो खुद के table में आते हैं और दूसरे one के table में तो friends इनी number को हम prime number कहते हैं तो friends इनके factors निकालने बहुत easy है हम direct इनके factor निकाल सकते हैं तो friends 17 one's are 17 बस friends इसके factor आ गए और हम इसके क्या simplify कर सकते हैं क्योंकि 17 किसी के table में नहीं आता वैसे friends 23 भी किसी के table में नहीं आता या तो खुद के table में आता है या one के table में आता है इंटो 1 फिर 23 इस इक्वल टू 23 इंटो 1 और फिर 29 इस इक्वल टू 29 इंटो 1 तो फ्रेंट्स तीनों में common 1 है 1 1 1 HCF इसका common 1 है यहां पर हम लिख देंगे HCF is equal to 1 और फ्रेंट्स LCM हमें जब करना होगा LCM lowest common factor तो हम 1 एक बार लेना होगा और मैं बता है rest of all जो भी number बचते हैं उन सबको ले लेना होगा तो 1 यहां पर एक बार common आगया 17 इंटो 23 इंटो 29 तो फ्रेंट्स 29 यहां पर last number अब इनको हम multiply करके answer लेकर आगते हैं तो फ्रेंट्स जब हम इन तीनों को multiply करते हैं क्योंकि 1 से तो कोई भी number multiply वह होई रहेगा 17 इंटो 23 इंटो 29 जब हम multiply करते हैं तो हमारा answer आजाता है 11339 तो फ्रेंट्स यह हमारा LCM होगा और HCF हमने find out कर लिया है फ्रेंट्स देखा आपने यह कितना easy हो गया अब हम करते हैं हमारा question no.2 का last question sorry question no.3 का last question जो है 8 9 and 24 तो फ्रेंट्स हो भी देख लेते हैं कैसे जल्दी easily हम कर सकते हैं फ्रेंट्स अब हमारा third question है 8 9 and 25 तो फ्रेंट्स 8 9 और 25 भी बहुत easy है इनके भी factors हम easily निकाल सकते हैं तो फ्रेंट्स अब मैं आपको थोड़ा retail में नहीं समझाऊंगा मैं इसको quickly करके दिखाऊंगा कि आप इसे exam में कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले हम 8 के निकालते हैं तो 8 के होते हैं 2 4 जा 8 फिर 2 2 जा 4 और 2 1 जा 1 तो यह खली 2 के वेक्टर से 2 क्यूब भी 8 होते हैं फ्रेंट्स यहां पर आप देख सकते हैं कि यह सारे क्यूब है यह 8 होता है 2 का क्यूब 9 होता है सॉरी फ्रेंट्स यहां पर 9 3 का स्क्वेर है और 5 भी 3 का स्क्वेर है तो यह दोनों 3 और 5 के स्क्वेर है और 8 2 का क्यूब है तो फ्रेंड्स अब next है हमारा 9 फ्रेंड्स मैं बता है 3 का square होता है 9 तो 3 3 जा 9 और 3 जा 3 तो फ्रेंड्स यहां पे भी मैंने कर दिया अब 25 तो 5 5 जा 25 5 जा 5 तो फ्रेंड्स मैंने इसे easily इसके करके बता है क्योंकि आगे जो sums थे वो थोड़े बड़े थे उसमें आपको बले थोड़े difficulty हो सकती है लेकिन यह sum मैं आपको कोई difficulty नहीं होगी इसलिए मैंने इसको easily और पटा-पट आपको गरके बताया और फ्रेंड्स इन सबके factors लिख लेते हैं इसमें भी same वही होगा यह एक भी common one के अलाव कुछ नहीं होगा लेकिन हमें यह सब display करना होगा यह आपकी presentation बहुत अच्छी होनी चाहिए exam में 2 into 2 into 2 फिर 3 into 3 फिर 5 into 5 फ्रेंड्स लास्ट में वन तो सब में होता है यह 1 into 1 into 1 यहाँ पर यह 1 यहाँ पर भी यह 1 और यहाँ पर भी यह 1 तो फ्रेंड्स वन भी सब में होगा तो 1 ही यहाँ का highest common factor या फिर hcf का है तो hcf is equal to 1 और फ्रेंड्स यहाँ पर बाकी सब को multiply कर देना है तो फ्रेंड्स चलिए उसको भी हम multiply कर देंगे तो lcm is equal to 2 cube into 3 square into 5 square तो फ्रेंड्स आपको इसी form में लिखना होगा क्या है आपकी presentation उससे थोड़ी अच्छी रहेगी supervisor जो भी होगा उसको checking करने में थोड़ी easily होगी उसको भी ज़्यादा देखना नहीं बढ़ेगा तो फ्रेंड्स अब इसको multiply कर लेते हो और 72 को जब हम 25 से multiply करते हैं मतलब 5 square तब answer आजाता है 1800 अठरासो answer आजाता है 1800 अठरासो तो फ्रेंड्स 1800 इसका LCM है तो फ्रेंड्स आपने देखा कि कितना easy or quickly मैंने ये कर दिया तो फ्रेंड्स आप भी अगर ऐसा ही करना चाते हैं तो please मेरे चैनल को like, share और subscribe जरूर कीजिए अगर आपको कोई doubt है, query है तो please comment box में comment कीजिए या फिर मेरी Instagram ID पर मुझे follow करके मुझे questions पूछे मैं इसकी भी link description में डाल दूँगा तो friends अगर आपको कोई query हो तो please comment कीजिए तो मिलते हैं हमारे next video में तब तक की ये, goodbye